मैं हूँ आपके साथ Shailendra Pandey. आजकल रोज हम अलग-अलग ग्रहों के राजयोग की बात कर रहे हैं और बता रहे हैं कि अलग-अलग ग्रहों के बहुत अच्छे होने से, बहुत फायदेमंद होने से जीवन में किस तरह के फायदे होते हैं। इसी क्रम में आज बात करेंगे बृहस्पति के राजयोग के बारे में कि अगर कुंडली में बृहस्पति बहुत ही अच्छा है, बहुत ही शक्तिशाली है या राजयोग दे रहा है तो इसके प्रभाव क्या होंगे। अगर हम बृहस्पति के महत्व की बात करें तो देखिए, बृहस्पति जो है वो नव ग्रहों में गुरु है। बृहस्पति का एक नाम भी गुरु है, वो इसीलिए है क्योंकि बृहस्पति के अंदर गुरु होने की क्षमता पाई जाती है। बृहस्पति गुरु भी है और मंत्रणा का मालिक भी है, तो मंत्री भी है। बृहस्पति ज्ञान का सबसे बड़ा प्लेनेट है। अगर हम ज्ञान की बात करें, अगर हम नॉलेज की बात करें, तो ज्ञान का, नॉलेज का सबसे बड़ा जो ग्रह है वो बृहस्पति है। बृहस्पति के पास दो राशियाँ हैं, एक राशि है धनु और एक राशि है मीन। धनु अग्नि तत्व की राशि है और मीन जो है वो जल तत्व की राशि है और बृहस्पति इन दोनों राशियों का स्वामी होता है। कर्क राशि बृहस्पति की अत्यंत प्रिय राशि है और जब बृहस्पति कर्क राशि में बैठता है तो सबसे ज्यादा सर्वाधिक मजबूत हो जाता है। बृहस्पति की वजह से मेनली मुख्यतः ज्ञान और विद्या का वरदान मिलता है। बृहस्पति की वजह से ज्ञान और विद्या की स्थिति में सुधार होता है। बृहस्पति ये भी बताता है कि आपके ऊपर ईश्वर की कृपा कितनी है। ये दैवीय कृपा की सूचना भी देता है। जिनकी कुंडलियों में बृहस्पति अच्छा होता है उन्हें यह समझना चाहिए कि उनके ऊपर ईश्वर की विशेष कृपा जरूर है। अगर बृहस्पति कुंडली में राजयोग देता है, यानी बृहस्पति की वजह से अगर कुंडली में शुभ योग बनते हैं तो व्यक्ति राजा नहीं बनता, उससे भी ऊपर जाता है, महान बन जाता है। और बृहस्पति का केवल एक राजयोग भी अगर कुंडली में है तो व्यक्ति शीर्ष पर पहुँच जाता है, बहुत ऊंचाई पर पहुँच जाता है। मात्र एक राजयोग होने से भी व्यक्ति को ऊंचाई पर पहुँचने से कोई नहीं रोक सकता। यानी बाकी ग्रहों के राजयोग तो अहम होते हैं, लेकिन बृहस्पति का जो राजयोग है, छोटा सा राजयोग भी अगर कुंडली में है बृहस्पति का, तो आपको ऊंचाई पर पहुंचाए बिना नहीं मानेगा, आपको सर्वोत्तम स्थिति में, सर्वोत्तम सीढ़ी तक जरूर पहुँचा देगा।
बृहस्पति के पहले राजयोग की बात करें, पहला राजयोग है हंस योग। हंस मन स्वान, जानते ना हंस एक पक्षी होता है, तो हंस योग बृहस्पति का पहला राजयोग है। क्या खास बात है इसकी? ये जो हंस योग है ये पंच महापुरुष योग है। पांच ग्रहों से पंच महापुरुष योग बनता है, उसमें से एक ग्रह बृहस्पति है और बृहस्पति का जो पंच महापुरुष योग है उसे कहते हैं हंस योग। बृहस्पति जब कुंडली में कर्क राशि में हो, धनु राशि में हो या मीन राशि में हो तो ऐसी दशा में हंस नामक योग बन जाता है। ऐसा होने पर व्यक्ति तपस्वी होता है, विद्वान होता है और ज्ञानी भी होता है। अगर कुंडली में हंस योग है तो ऐसे लोगों को बिना प्रयास के नाम यश और सम्मान मिल जाता है। बिना प्रयास के नाम यश और सम्मान ऐसे लोग पा जाते हैं। ऐसे लोग राजनीति, कानून और शिक्षा के क्षेत्र में बड़े सफल होते हैं। कुंडली में हंस योग हो तो कभी-कभी आदमी बहुत तपस्वी और बहुत ज्ञानी होता है, कभी-कभी साधना में लीन हो जाता है, कभी-कभी ईश्वर की कृपा प्राप्त करने के लिए संन्यास के मार्ग पर भी जाता है। बृहस्पति जब हंस योग में पड़ा हुआ होता है तो आदमी की आत्मा सामान्यतः शुद्ध हो जाती है, जिसका फायदा उसको जीवन में मिल जाता है। हंस योग अगर कुंडली में होता है तो ये देखा गया है कि ऐसे लोगों के ऊपर ईश्वर की विशेष कृपा रहती है, ऐसे लोगों के ऊपर ईश्वर की विशेष अनुकंपा होती है, विशेष आशीर्वाद होता है। हंस योग होने के मुश्किल ये है कि ऐसे लोगों को बहुत जल्दी अहंकार हो जाता है कि मैं सब जानता हूं, मुझे सब आता है, मेरे ऊपर भगवान की बड़ी कृपा है, मेरा कोई क्या बिगाड़ लेगा। ये अगर हंस योग कुंडली में है तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि कहीं आप अहंकारी तो नहीं बन रहे, कहीं आपके अंदर अहंकार तो नहीं आ रहा। इसलिए इनको हमेशा अहंकार से बचाव करना चाहिए। और ऐसे लोग खाने के बड़े शौकीन होते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा हर समय खाना चाहते हैं, तो ऐसे लोगों को हमेशा अपने खाने की आदत पर भी ध्यान देना चाहिए। ऊट पटांग और ज़्यादा खाना नहीं खाना चाहिए, क्योंकि हंस योग होने पर कभी-कभी ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति का मोटापा जो है वो बढ़ जाता है।
अब बृहस्पति का दूसरा राजयोग, ये क्या है भाई? बृहस्पति का दूसरा राजयोग है, इसको कहते हैं गजकेसरी योग। बड़ा महत्वपूर्ण योग है और दुनिया में जितने भी महान लोग हैं, तकरीबन 70 से 80 परसेंट की कुंडली में ये गजकेसरी योग पाया जाता है। बनता कैसे है? अगर बृहस्पति और चंद्रमा एक दूसरे से केंद्र में बैठे हुए हों तो कुंडली में गजकेसरी योग बन जाता है। ये योग सामान्य व्यक्ति को भी विशेष बना देता है। अगर आपकी कुंडली में गजकेसरी योग होगा, आप साधारण परिवार में भी जन्म लिए होंगे तो भी आपको जीवन में विशिष्टता मिलेगी और आप जीवन में विशेष बनेंगे। ये योग कर्क लग्न, वृश्चिक लग्न और मीन लग्न में ज्यादा प्रभावशाली होता है। कर्क, वृश्चिक और मीन लग्न में चूंकि बृहस्पति प्रभावशाली होता है, इसलिए इन लग्नों में अगर गजकेसरी योग बन जाए तो आदमी आकाश की ऊंचाइयों तक पहुंच जाता है, ऐसा देखा गया है। गजकेसरी वाले लोग शासन में और राजनीति में विशेष सफल होते हैं। शासन के मामले में, पॉलिटिक्स के मामले में गजकेसरी योग वाले लोग ज़्यादा सफल होते हैं, उन्हें ज़्यादा सफलता की प्राप्ति होती है। ऐसे लोग जीवन में जिस भी क्षेत्र में जाते हैं बहुत सफल होते हैं, बहुत नाम और यश कमाते हैं। किसी भी क्षेत्र में चले जाएं, अगर कुंडली में गजकेसरी योग है तो आपको सफलता पाने से कोई नहीं रोक सकता। इस योग के होने पर व्यक्ति को शिव जी की उपासना करनी चाहिए। अगर कुंडली में गजकेसरी योग है तो भगवान शिव की उपासना करना सबसे ज्यादा बढ़िया होगा। साथ ही साथ अगर संभव हो तो पीला पुखराज भी पहनना चाहिए, उससे भी इनको निश्चित रूप से लाभ हो जाता है। बृहस्पति के तीसरे राजयोग की बात करें, केंद्रस्थ बृहस्पति, यानी बृहस्पति आपकी कुंडली के केंद्र में बैठा हुआ हो, लग्न में हो, चतुर्थ में हो, सप्तम में हो या दशम भाव में अगर बृहस्पति हो, केंद्र में हो, तो यह भी एक तरह का राजयोग है। बृहस्पति केंद्र में काफी मजबूत माना जाता है, इतना मजबूत माना जाता है कि ज्योतिष ये कहता है कि अगर केंद्र में बृहस्पति बैठा हो और बाकी ग्रह खराब हो तो भी व्यक्ति के जीवन पर इसका बुरा असर नहीं पड़ता। एक श्लोक आता है, किम कुर्वन्ति ग्रहा सर्वे यस्य केंद्रे बृहस्पति मत्त मातंग यूथानाम भिन्नतो कोपि केसरी। अर्थात सारे ग्रह क्या कर लेंगे अगर बृहस्पति केंद्र में बैठा हो।
इसलिए बृहस्पति केंद्र में काफी ज्यादा मजबूत माना जाता है और उसमें भी लग्न में दिग्बली हो जाता है। एक तो केंद्र में बैठा हुआ हो और केंद्र के चार खाने हैं, एक चार सात दस, अगर उसमें भी एक नंबर में बैठ जाए, लग्न में बैठ जाए तो बृहस्पति दिग्बली हो जाता है, बहुत ज्यादा शक्तिशाली माना जाता है। ये अकेला कुंडली के तमाम दोषों को नष्ट कर देता है। इतनी ताकत बृहस्पति के पास होती है कि अगर वो केंद्र में बैठ जाए तो डेफिनेटली वो कुंडली के तमाम समस्याओं को, तमाम दोषों को नष्ट कर देगा, उन्हें दूर कर देगा। बृहस्पति केंद्र में हो तो व्यक्ति की आयु लंबी हो जाती है और व्यक्ति काफी ज्ञानी हो जाता है। लेकिन इस नियम का एक अपवाद है, एक एक्सेप्शन है। अगर बृहस्पति जिस राशि में बैठा है वहां दस नंबर लिखा हुआ है और वो भले ही केंद्र में क्यों ना हो, ये बृहस्पति शुभ प्रभाव नहीं देगा, क्योंकि मकर राशि में बैठा बृहस्पति नीच राशि का होता है और नीच राशि में बैठा हुआ बृहस्पति शुभ परिणाम नहीं देगा, क्योंकि खुद ही इतना ज्यादा कमजोर होगा कि आगे शुभ परिणाम देने की संभावना नहीं बनेगी। अगर कुंडली में केंद्र में बृहस्पति बैठा हुआ है तो ऐसा बृहस्पति होने पर धर्म स्थानों पर जरूर जाएं। धर्म स्थान पर जाना आपके लिए फायदेमंद होगा। साथ ही साथ अगर नियमित रूप से मस्तक पर अपने तिलक लगा सके तो तिलक लगाने से भी बृहस्पति की शुभता बढ़ेगी और आपके लिए बहुत उत्तम होगा। बृहस्पति के राजयोगों का फायदा लेने के लिए एक बात हमेशा समझिए कि जितना ईश्वर के आप निकट रहेंगे, जितना ईश्वर की आप उपासना करेंगे, उतना ही ज्यादा फायदा आपको प्राप्त होगा।